Welcome back let's discuss our next topic आपने देखा होगा करंट अफेयर सीरीज़ में कि जो लिथियम है वो काफ़ी न्यूज़ में रह रहा है आजकल। तो देखिए, जो हमारा atomic mineral directorate for exploration और रिसर्च है, हैदराबाद में इसका सेंटर है। तो इन्होंने मांड्या डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका के अंदर लिथियम इनको मिला है, ठीक है? और ये जो रिसर्च सेंटर है, ये कहाँ, किसके अंदर आता है? डिपार्टमेंट ऑफ़ एटॉमिक एनर्जी के अंदर आता है, ठीक है? ये हमारा एक इंस्टीट्यूट है इंडिया काबिल, ठीक है? इसने इस एग्रीमेंट साइन किया है अर्जेंटीना के साथ में कि वो लिथियम एक्सप्लोरेशन करेंगे, ठीक है? अब लिथियम के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो हम लिथियम ट्रायंगल के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। ये अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली, ठीक है? ये साउथ अमेरिका के अंदर इन तीनों को मिला के क्या बोला जाता है? लिथियम ट्रायंगल बोला जाता है। सबसे मैक्सिमम जो लिथियम का प्रोडक्शन है इन तीन कंट्रीज़ के अंदर होता है, ठीक है? उसके बाद में देखिए, वैसे हम सिर्फ एक कंट्री को देखें तो ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा लिथियम हमें मिलता है। उसके बाद में लिथियम आयन फैक्ट जो बैटरीज है वो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कौन करता है? चाइना और उसके बाद में यूएसए, ठीक है? लिथियम आयन गीगा बैटरी अभी इतना यूज़ हम क्यों कर रहे हैं जो लिथियम आयन बैटरीज है, ठीक है? सबसे पहले तो ये इसको प्रोड्यूस इसका कौन वो कर रहा है? लिपकॉन और भेल, ठीक है? इसके बेनिफिट्स क्या है? हाई एनर्जी डेंसिटी है, लो सेल्फ डिस्चार्ज है, ठीक है? ये सब चीज़ें इसका बेनिफिट्स है। तो लेकिन इसका कुछ ड्रॉबैक भी होगा, तो इसकी ओवर हीटिंग इसका जो जो है वो ड्रॉबैक्स है, ठीक है? लेकिन इसके बाद में हम अभी एक और बेटर स्टेज में जाने की कोशिश कर रहे हैं जो कि लिथियम सल्फर बैटरीज हैं, ठीक है? इसमें ओवर हीटिंग नहीं होती है और ये लो कॉस्ट और लार्ज कैपेसिटी है, मतलब लिथियम आयन बैटरी से बेटर है लिथियम सल्फर बैटरी, ठीक है? Lithium Refinery फर्स्ट हमारी कहाँ अभी रिसेंट में गुजरात में ही 2021 के जनवरी के अंदर ये करंट अफेयर है, आपने पढ़ा होगा कि गुजरात के अंदर इस्टेब्लिश हुई है, ठीक है? तो हम, मैंने जैसे आपको बोला कि हम लास्ट दो साल का करंट अफेयर रिवाइज करेंगे, ठीक है? उसके बाद में देखिए लिथियम जो है, लिथियम वाइट सिल्वर मेटल है, ठीक है? कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये? इलेक्ट्रॉनिक्स में होता है, ग्लास इंडस्ट्री में हो रहा है, ठीक है? न्यूक्लियर रिएक्टर्स में हो रहा है, मेडिसिन में हो रहा है, एयर प्योरिफिकेशन और एयर लुब्रिकेशन में, सॉरी एज ए लुब्रिकेशन भी ये यूज़ हो रहा है। उसके बाद में हमने लिथियम के बारे में पढ़ा, इससे हम इसके बाद में थोड़ा सा वेनेडियम के बारे में पढ़ते हैं। ये हाई वैल्यू मेटल है जो कि स्टील और टाइटेनियम को स्ट्रेंथन करता है और इसका जो डिपॉजिट्स है सबसे ज़्यादा चाइना, रशिया और साउथ अफ्रीका में है। और जो जीएसआई ने इसको पैलियो प्रोटोजोइक रॉक्स जो है अरुणाचल में इसको अभी वहाँ पे फाउंड किया है, ठीक है? आज के लिए इतना ही, थैंक यू.